हाई गाईस बेलकम माई यूटूब चैनल आपसी फिल्म दोस्तों बहुत ही सांदर जनकारी आपके लिए कर आया हूँ मौवाइल से मात्र तीन बटम के सहारा से हम गाना निकालने के लिए सीखेंगे बहुत कौन सा तीन बटम है वीडियो में देखिएगा आप लोग और यकीन मानिए आज तक अगर आपसे गाना नहीं निकल रहा है कोई भी गाने को खुद से नहीं बजा पा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए हैं बहुत ही सांदर जनकारी लेकर आया हूँ सिर्फ सर्गम के सहाइता से जां दोस्तों हर्मोनियम का वो एस्टेप जो आप सभी को सीखना चाहिए उसके बाद गाना पले खुद बेखुद होगा तो सर्गम के सहाइता से मैं भी गाना को निकाल कर दिखाऊंगा आपके सामने बिल्कुल लाइब ताकि आप भी आसान सब्सक्राo ट्राइज कर सकते में लिंक को श्रिंड आई पूस्तों इसी यदोस्तों इस इसको हम थोड़ा कोपलर करेंगे यहाँ पर रोलिंग करके एक औक पाग लेंगे ठीक इस थाहरीक से इसको थोड़ा कोपलर चालू कर लेंगे यहांसे गाऊ अवाज में बतला आ गया उसके बाद यह जो लिखाओ अनोटेसन है इसको हमें यहां पर सब्सक्राइब यहां पर क्लिक करना और एक नंबर का सब्सक्राइब उसके बाद यहां पर सारे गमा का उप्शन करके यहां से लिखाओ जो सरगम दिख रहा है यह सबी बटम को पर आ जाएगा ठीकिए अब कि दोस्तों आपके मर्विया सवारा आता हुए कि हम इस प्रकार से हर्मोनिया पर करें हर मैं के उपर कुछ भी सुनकर बजाना या तो कोई गाना हो या तो जो भी आपके मन में चलना कुछ भी सारे गामा पधा ये सास्वर को सर्गम करते हैं इसका उफ्योंग कैसे होता है ये क्या है प्सक्राइब चाबी और ये स्यप्तों से ना दॉस सीधी का वह कील है जिसके पर हम चड़ेंगे ठीक है देखें कैसे सर्गम को पले कैसे करना है पहले स्वर सा है हर्मोनियम का दूसरा सुद स्वर रे है, तीसरा गा है, चौथा मा है, पांचमा स्वर पा है, छटे स्वर गा है, और सातमा स्वर नी है, ठीक है, इसी प्रकार हम जब आपस जाएंगे सरगम को आरो हर अवरो में प्ले करने के पस्चाथ, आपको एक चीज़ अनुभव करना होगा, स्वर का उतार चड़ाओं, जैसे हम इधर से जाते हैं, देखिए कई से दोस्तों, आपने अनुभव किया भारी आवाज, साका और सवसित तिब्र आवाज, यानि रेंज का जो तेज आवाज है, नी का इन दोनों सवर में आस्मान जमीन का फर्क है, बस यही सरगम के ट्रिक को समझना है, उसके बाद हम जब बीच वाला सवर कौन से हो गया और सा सुर है तो बीच वाला सोर माह होजाए गए, दो तीन, चौत था सुर उसके बाद एक, दो तीन, अब सामा नी यह मद्ध्य वाली आवाज है यह स्थाई वाली आवाज है कि सामानी कितना डिफ्रेंट है जब शुरुवात में सरण को पले की है तो साक भारी आवाज फिर जैसे जैसे आगे बढ़ते गए ए से आवाज में परिवरत चढ़ाई जैसे लग रहा जी पहार चढ़ रहे है ठीक है तो इस तरीके से सरगन को समझना है कि सरगन के उपर गाना बजता है निकलता है वस दुनिया का कोई भी गाना होगा यह से स्टाट हो जाएगका सरगम के अलावा और कोई वह ही नहीं अब क्या है इस साथ स्वर के अलावा है तो क्या क्या है सा का कोई नहीं और पा का कोई नहीं है रेक का कोमल रे गा का कोमल गा मा का तीब्र मा धा का कोमल धा और नी का कोमल नहीं चार कॉमल एक तीबर और साथ सुद्ध सुर याने कि एक दू तीन चार पांथ छे साथ आठ नौग दस ग्यारा बारा इस बारा सुर के आलावा हर्मोनिय में और सुर नहीं है इतना मन में बिठा लेना है कि बारा सुर में ही कोई न कोई स्वार ऐसा होगा कि जो मैं गाना निकालेंगे चार आओं उसका इस्टार्ट मिल जाएगा तो आए गाना हम देखते हैं इस पर निकाल कर कि कैसे निकाला जाता किसी भी गाने को जब याप हर्मोनियम पर बैठें तो अपने मन से अपने मन से कुछ मन में गुंगुना के या तो फिर एक सर्गम के साथ इस तरीके से उंगली को चला कर उंगली का स्पीड जो है थोड़ा थोड़ा पढ़ाना है जैसे देखिए जैसे मैं अभी प्ले कर रहा हूं कुछ भी कुछ भी पले करना जैसे आपको अनुभव होना चाहिए कि मैं जो बजा रहा हूं बही बज रहा है ठीक है सर्गम सिखने के बाद आपको ये प्रेक्रिस हमेशा करना जैसे कुछ भी बजाना है मन में कुछ भी सोच लिए कुछ भी बजाना जो आपको लगा कि ये कुछ अच्छे स्वर बज़ रहा है तो उसको बार-बार रिपीट करना बार बार रिपीट करना इससे होगा कि आपको बढ़ जाएगा हर्मोनियम को प्ले करने बाली उसके बाद आपके मन में कुछ भी चलता होगा तो आपको स्वार का नुभाव हो जाएगा ठीक है अब है कि स्वार ज्यान के सहायता से गाना को निकाला जाता है जहां दोस्तों स्वार ज्यान जो है एक बहुत बड़ी चीज है स्वार ज्यान जब तक नहीं होगा आपको तब तक आप गाने को नहीं निकाल सकते हैं स्वार ज्यान के आभी समझ लेंगे इस गाने को निकालने के साथ सब दोस्तों गाना इस प्रकार है बड़ी दूर से आए हैं प्यारे का तो फाला आए हैं आरे अपना लोया ठुकरा दो प्यारे का तो फाला आए हैं बहुत ही प्यारा सा गीत है आप स्वार ग्यान का मतलब यह है कि इसका पहला स्वार हमें को मालूम चलना चाहिए कौन सा बटम से स्टार्ट होगा तो कैसे किरेंगे ग्यान को इस स्वर को कैसे पहचानेंगे देखी बड़ी दूर इसे बड़ी दूर बड़ी दूर अब यहां पे तो हर्मोनियम के स्वर में इस सरगम के स्वर में कौन से स्वर कितने नंबर वाली स्वर मेंच करेगा शुरु वाला बड़ी दूर इसे यह वाली जो हम गुणगुना रहे हैं जो स्वर निकल रहा है उसको देखना कहाँ पे होगा अपिए बड़ी बड़ी यह यह रही है बड़ी दूर बड़ी दूर बड़ी दूर ठीक है तो हमें सिर्फ गुर्गुना के स्वर के हिसाब से जब श्टार्ट मिल जाएगा तो उसके बाद उसके आजू-बाजू में ही स्वर रहता है ठीक है जैसे देखिए बड़ी दूर से देखिए यहीं पास्ता ही है से आप देखिए आए है जब पले के साथ साथ आपको गुन गुनाना भी चालू रहना चाहिए देखिए कैसे बड़ी दूर दूर बड़ी दूर से यहीं वाला स्वर यह थोड़ा सा अस्थाई है यहां पर बड़ी दूर से आप देखिए आए है और उपर है को मली आए है अब देखिए आसे देखिए प्यारे का लाला की प्यारे का स्वर का रेंज उपर नीचे होने के कारण इसमें होता क्या है कभी बटम यह साइट जाता है और कभी बटम यह साइट ठीक है किसी भी गाने में हर गाने में यही तरीका है क्योंकि जो सीधी नुमा जो चढ़ाव उतार है गाने में तो जहां पर आपको गाने में थोड़ा जोर लगे माहाँ पे समझ लेंना कि स्वड़ का रेंज उपर जाएगा उपर जाएगा तो यह साइड चलते रहना है और जहां पर ठोड़ा सा हलका पन लगे और भड़ी पन लगे तो सीधे समझ लेना कि मत यह तो फिर नीचे जाएगा ठीक है देखी कैसे अब यहां से जब स्टार्ट हुआ मान केड़ें यह लोग यहां से गाना स्टार्ट यह उपर लया तो यह सग आ यहां से फोड़ों उसके बाद डाउन है प्यारे का यहां पर डाउन हो गया पूरा लो आगे यहां से स्टार्ट हुआ यहां तक गया फिर दीरे-दीरे करके गाना यहां पर आके अभी तक आया है ठीक उसके बाद प्यारे का अब देखिए तो तो फाला है है ठीक है जहां से गाना इस्टार्ट फिर वहीं पर आके रुप गया ठीक है देखिए कैसे अब एक चीज और ध्यांग देना है कि जब गाना आप निकालते हैं तो हर्मोनियम पर स्वर नहीं निकलते ही लैरिक्स नहीं जैसे लिखा हुआ जाब मान के चली लिख रहे हम कोई भी सब्द आमन या तो राजु या तो जो भी नाम हो गाने में बहुत सारे नाम भी आते हैं बहुत सारे सब्द भी आते तो यहां पर आपको अगर लिखेंगे आमन तो इसमें भी तीन लेटर यूज होगा ठीक है आमन लिखने के लिए तो उसी प्रकार जो है यहां पर अगर आप स्वर को निकाल रहे हैं तो स्वर के हिसाब से बटम को यूज होता है जैसे बोलने में जिस तरीके से किसी भी बस्तुक उचारन करते हैं व बहुत सारे स्वर लगे होंगे जैसे अब यहां पर बड़ी दूर से स्वर के हिसाब से अईसे भी हो सकता है बड़ी दूर से आए हैं अलग भी हो सकता है तो यहां पर लेरिक्स नहीं निकलता है स्वर ठीक है क्योंकि एक ही गाने के उपर एक ही तरजी के उपर बहुत सार तो आपको अनुव होता है कि यही गाना बज़ रहा है तो लेरिक्स को हटा देना है सिर्फ गुल्गुना करके भी आप हर्मोनिम को सीख सकते हैं अब है इसका अगला स्टेप अपना लोया ठुकरा दो प्यारी का तो फाला आए है बड़ी दूर से आए है यह तो गारा निकालने का ट्रीक है तरीका है ठीक है देखिए दोस्तों अगर इंसान को मन में में मेहनत करने की लगन हुआ जिदो कुछ पाने के लिए कुछ हासिल करने के लिए कि तो मेरा मानना है कि कोई काम मुश्किल नहीं है घर्मोनियम की चीज है कोई भी काम मुश्किल नहीं है तो आप चाहें आपके अंदर अका लगन है किसी की हुनर को पाने के लिए तो आप असंभब से संभब काम को भी बहुत इसरल तरीका से कर सकते हैं इक्जामपल शुरुप यह मोवाईल इसमें हर्मोनीं बजाकर आपके सामने में दिखा रहा हूं सबसे पहला चेनल यूटूब पर अगर मोवाईल से हर्मोनीं सिखाने की बात हो तो आप साच मार के देख लेना और उसी फिल्म ही है जिसे मैं अभी सिखा रहा हूं उसके बाद देखकर बहुत सारे लोग सीख भी गए और बहुत सारे लोग सिखा भी रहे हैं तो मैं थैंक्यू बोलूँगा सभी को सीखने वालों के लिए अब जो है आपकी बार है सीखने का अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो अगर आप इससे कुछ सीखे हैं तो ला मगर सिखा रहे हैं और हमारे सिखाने साब सिख रहे हैं तो मुझे नहीं पैसा चाहिए नहीं तो और कुछ चाहिए शिरफ आपका प्यार चाहिए सपूर्ट चाहिए अगर बढ़िया लगा हो तो लाइक करके सेस्क्राइब कर देजेगा और एक सेर मैं इसलिह बोल रहा हूं शेर करने के लिए क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास समय कम है या तो समय का भाव है या फिर उनके पास ओर्जीनल वाला जो हर्मोनियम है 12-13,000 का अब या बढ़ियां से बढ़ियां हर्मोनियम लेने जाओगे तो 40,000-50,000 तक का आता है या फिर 10,000 से पलस याए जिससे कि आप घर बैठे आसानी से सीख सकते हैं तो बढ़ियां लगा हो तो बस आप अपने इच्छा अनुसार सपोर्ट कर दीजेगा और बाकी आपके सेवा में मैं हाजिर हूं कमेंट बोक्स में बता दीजेगा हमको कौन से गाना आपको चाहिए शिखने के लिए या त कुछते फिर आगले वीडियो में तब तक क्लिप आए बाएं